नमस्कार दोस्तों, भाइयों मित्रों, हमारे YouTube channel में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज एक जड़ी बूटी लेके आए हैं। इस वीडियो में आप देख रहे हैं ये जड़ी बूटी थोड़ा कांटेला है, ऊपर से देखने में पूरा कांटेला जैसा दिखता है, हरे रंग का होता है। इसके बारे में आज हम बताएंगे दोस्तों। जी हाँ, ये बहुत ही कीमती जड़ी बूटी है, हीरे से भी कीमती है ये पौधा दोस्तों। अगर इसको पहचान लेंगे तो इसकी चमत्कारिक जंगली जड़ी बूटी के बारे में आप इसके फ़ायदे के बारे में जानकर दंग रह जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो बात की जाए तो दोस्तों ये एक जड़ी बूटी है और इसे धतूरा कहते हैं, छोटा धतूरा। हाँ जी हाँ दोस्तों, यह लगभग क्या होता है, एक मीटर तक ऊंचा होता है। इसका वृक्ष जो होता है काला सफ़ेद दो रंग का होता है। जी हाँ दोस्तों, और काला का जो फूल होता है वो नीली पित्तिया वाला होता है। नीली चित्तियाँ जो होती है, इनका फूल नीली चित्तिया वाली होती है। हिंदू लोग धतूरे ले फूल फूल और पत्ते शंकर जी पे चढ़ाते हैं। हाँ जी हाँ दोस्तों, ये chotadhatura भी चढ़ाया जाता है। आयुर्वेदिक ग्रंथों में इसे विशेष को वर्ग भी दिया गया है। दोस्तों, अल्प मात्रा में इसका विभिन्न भागों में उपयोग से अनेक रोगों को ठीक किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, बात की जाए दोस्तों, धतूरा बहुत ही दिलचस्प पौधा है। अगर आप इसके पैर इस पे पड़ेंगे तो आपके कांटले जैसे, जो इसके ऊपर कांटे जैसे निकले हैं, तो वो आपके ऊपर लग सकता है। जी हाँ तो धतूरा दोस्तों बहुत ही दिलचस्प पौधा है। यह पौधा आपको आसानी से कहीं भी मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, खासकर बरसात के बाद, जब बरसात ख़त्म होता है, बरसात के बाद ये कहीं भी आपको सड़क किनारे या कहीं भी आपको देखने को मिलेगा। धतूरा हीरा से भी कीमती पौधा है, इस वजह से कि दोस्तों इसे अनदेखा किया नहीं जा सकता है, क्योंकि आयुर्वेदिक में इस पौधा का जड़ी बूटी औषधि माना गया है, जिसका इस्तेमाल पुराने समय से ही होता आ रहा है। तो चलिए इसके फ़ायदे के बारे में बताएं तो आजकल किसी भी उम्र की सफ़ेद बाल होना या फिर गंजापन की परेशानी हो जाती है, यदि आप भी उनमें से एक हैं या आपको भी ऐसी प्रॉब्लम है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये chotadhatura जो देख रहे हैं मैंने हाथों में लिया है इसे तोड़ के, जी हाँ दोस्तों, इसको आपको बहुत बड़ा फ़ायदा देने वाला है। इसे यूज़ करने का तरीका पता होना चाहिए। इसे यूज़ करने से क्या होता है, आपका जो सफ़ेद बाल होते हैं, ये दिख रहे हैं आपके जो छोटे छोटे कटीले, हाँ ये छोटे छोटे कटीले वाले पौधे आपके बाल काले कर सकते हैं और झड़ते बालों को भी रोक सकते हैं। इसके लिए आपको छोटा धतूरा का जो पत्ता होता है उसको पीस लेना है।
और माथे पर लगाना है। आपके जो सर पे, माथे पे जहाँ गंजे हो रहे हैं, जहाँ बाल आपके झड़ रहे हैं, उस जगह पे आपको लगाना है। और हफ्ते में ये प्रक्रिया आपको तीन से चार बार करना है। ये जो पत्ते को तोड़ के इसका पत्ता को पीस कर अपने बालों पे लगाना है, इसको हफ्ते में दो तीन बार करना है। इससे आपके बाल तो झड़ने रुक ही जाएंगे, साथ में जो बाल काला होना शुरू हो जाए, जो बाल आपके सफ़ेद हैं वो काला होना शुरू हो जाएंगे। chotadhatura खांसी है हुआ, सर्दी और जुकाम जैसी परेशानी को भी दूर करता है। यह फिर भी जो पेट में जो कीड़े होने की समस्या है, इन सभी के लिए धतूरा के पत्ते को दूध के साथ सेवन करने से सारी समस्या दूर हो जाती है। और साथ ही शारीरिक कमजोरी है, थकान आता है, वैवाहिक जीवन है आपका, जो शादी करने के बाद आदमी थकान थकान महसूस करता है, वो सारी समस्या दूर हो जाएगी। इसके अलावा जो स्किन से जुड़ी बहुत सारी प्रॉब्लम है, बहुत सारी बीमारियां हैं, वो भी ठीक हो जाती है। सुबह उठकर छोटा धतूरा का जो एक पत्ता का आपको नियमित सेवन करना है, ठीक है, आपकी सभी प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, इसके पत्ते को दूध के साथ खाने से शारीरिक कमजोरी जो होती है, शारीरिक दुर्बलता होती है, शरीर में जो कमजोरी होती है, वो सारी कमजोरी दूर हो जाती है। चाहे तो आप पत्ते को सुखाकर चूर्ण बनाकर दूध के साथ ले सकते हैं। पत्ते का यूज़ करने के बहुत सारे तरीके हैं। जैसे आपको सिर दर्द हो रहा है तो सिर दर्द भी आपको ख़त्म करने के लिए पत्ते का यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, ये पत्ते को तीन चार पत्ते को तोड़ लें, उससे अच्छी तरीके से पेस्ट बना लें। पेस्ट बनाने के बाद अपने सर, जो अगर सर दर्द होता है तो सर के ऊपर उस पत्ते को पीस कर अच्छे तरीके से बांध लीजिए। कपड़े की मदद से, कोई भी सूती कपड़े मदद से उसे बांध लीजिए। देखेंगे इसे, इसका इस्तेमाल से आपका जो सर दर्द की प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, तो इस तरीके से मैं इस छोटी सी वीडियो में आपको बताया हूँ कि किस तरीके से इसका यूज़ करने से आपके सर दर्द की प्रॉब्लम, गंजेपन की प्रॉब्लम हुआ, या कोई भी आपके जैसे कि शारीरिक कमजोरी, जोड़ों का दर्द में भी बहुत फ़ायदा करता है, सर्दी जुकाम हुआ, जख्म हो गया, कान दर्द में भी इसका उपचार में यूज़ किया जाता है, जिन्हें कान में दर्द है और शरीर में कमजोरी है, जोड़ों का दर्द है, अगर चलने में प्रॉब्लम है तो आपको पैर दुख रहा है तो उस जगह भी आप पीस के लगा देंगे तो ये आपको फ़ायदा करेगा। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने इसके फ़ायदे के बारे में बताए हैं। तो इसका ज़्यादा उपयोग नहीं करना है, कम मात्रा में ही करना है दोस्तों। तो ये थी वीडियो। अगर ऐसी वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो दोस्तों कमेंट करके बताइए और हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए दोस्तों। Thank you.